नमस्कार, राम राम सभी मेरे प्रिय साथियों, मैं आपका होस्ट और दोस्त अमित अपने इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं सभी साथी? आशा करता हूं सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और अध्ययन कर रहे हैं। दोस्तों, अपने कल के सेशन में पुरस्कार एवं सम्मान टॉपिक के बारे में चर्चा की थी और आज के सेशन में अपने खेल परिदृश्य के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि गत माह में खेल परिदृश्य में अपने लिए कौन से महत्वपूर्ण तथ्य है जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ज़्यादा समय जाया न करते हुए बढ़ते हैं अपने सेशन की ओर, क्योंकि दोस्तों आज का सेशन थोड़ा अपना विस्तृत रहने वाला है क्योंकि इसमें काफ़ी कंटेंट है जो गत माह में परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। ज़्यादा समय जाया न करते हुए अपने आज प्रारंभ करने जा रहे हैं खेल परिदृश्य को टेनिस से और टेनिस से संबंधित है दोस्तों डेविस कप। डेविस कप किससे संबंधित है? तो टेनिस से संबंधित है और यह कप इटली ने अब की बार दूसरी बार जीता है। किसको हराकर? ऑस्ट्रेलिया को हराकर। जानकारी अर्जित कर लेते हैं। पुरुषों की टीम टेनिस के प्रतिष्ठित डेविस कप 2023 के फाइनल में 12 से 17 सितंबर को और 21 से 26 नवंबर 2023 को खेला गया था। इसका फाइनल मुकाबला इटली और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ, जो 26 नवंबर 2023 को मलागा स्पेन में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? मलागा स्पेन में। कब? 26 नवंबर को हुआ था। जिसमें इटली ने क्या किया, 28 बार जो विजेता रह चुका है कौन? ऑस्ट्रेलिया, उसको 2-0 से हराकर यह खिताब अपने नाम किया। इटली अब तक दो बार यह खिताब जीत चुका है, एक तो 2023 में जीता है जो दूसरी बार, और पहली बार इटली ने खिताब जीता था वो 1976 में जीता था। कब जीता था? 1976 में। ऑस्ट्रेलिया की टीम लगातार दूसरी बार उपविजेता रही है। ऑस्ट्रेलिया आखिरी बार 2003 में विजेता बनी थी। तो दोस्तों बात करें डेविस कप की, तो डेविस कप किससे संबंधित है? टेनिस से संबंधित है और यह सत्र के अंत में खेला जाता है। इटली 11वां देश है जिसमें एक से ज़्यादा डेविस कप टाइटल जीत चुका है, एक से अधिक डेविस कप जीत चुका है। तो इटली ने अब तक कुल कितने डेविस कप जीत चुके हैं? तो 2। अब तक 16 देश चैंपियन बन चुके हैं डेविस कप के, तो ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों एटीपी टूर की, तो एटीपी टूर क्या है? यही दोस्तों टेनिस से संबंधित है। एटीपी की फुल फॉर्म है association of tennis professionals, association of tennis professional. इसमें क्या होता है, सर्वोच्च रैंकिंग प्राप्त पुरुष खिलाड़ी के लिए एटीपी के वर्ष में 2023 के सत्र के अंत में यानी सत्रांत में एटीपी टूर फाइनल्स का आयोजन इटली के ट्यूरिन में 12 से 19 नवंबर 2023 को किया गया। कब किया गया? 12 से 19 नवंबर 2023 को। कहाँ पे? इटली के ट्यूरिन में। एटीपी के इस वर्षांत टूर्नामेंट का एकल फाइनल गत विजेता सर्बिया के नोवाक जोकोविच रहे। ये पहले, इससे अगर बात करें 2022 में तो नोवाक जोकोविच रहे थे ATP tour का, और अब की बार भी नोवाक जोकोविच रहे हैं। इन्होंने किनको हराया है? तो इटली के जेनिक सिनर को हराकर यह रिकॉर्ड 7वीं बार अपने नाम किया है। किसने? सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने। ये अपने को ध्यान में रखना है। जोकोविच ने स्विट्जरलैंड के खिलाड़ी रोजर फेडरर का यह रिकॉर्ड तोड़ा है। उन्होंने अब तक 6 बार ATP final खिताब जीत चुके हैं। नोवाक जोकोविच ने 2008 में अपना पहला ATP final जीता। जोकोविच ने 2023 में ऑस्ट्रेलियाई, फ्रेंच और अमेरिकी ओपन खिताब जीते हैं। जोकोविच वर्ष के समापन पर नंबर 1 रैंकिंग पर है। कौन सी रैंकिंग पर है? नंबर 1 रैंकिंग पर है। कौन? नोवाक जोकोविच। जोकोविच के नाम 24 ग्रैंड स्लैम खिताब है। कितने हैं? तो 24 ग्रैंड स्लैम खिताब है। बात करें ATP, तो ATP में किसके मध्य हुआ था? जोकोविच और इटली के सिनर के बीच हुआ था। और कौन जीता है? तो जोकोविच विजेता रहे हैं। कौन विजेता रहे हैं? जोकोविच विजेता रहे हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों ATP tour क्या है, तो ATP मैंने आपके इसको फुल फॉर्म आपको पहले बताया था कि ATP tour finals association of tennis professional का सत्र के अंत में यह टूर्नामेंट होता है और यह प्रतिवर्ष नवंबर माह में आयोजित होता है। कब होता है? नवंबर माह में आयोजित होता है। और वर्ष 2023 का उपयुक्त आयोजन एकल खिताब हेतु अगर बात करें एकल एकल खिलाड़ी जिसमें भाग लेते हैं तो वह 54वां खिताब था। और बात करें युगल खिताब हेतु जिसमें 2 खिलाड़ी एक तरफ और 2 खिलाड़ी एक तरफ, यानी युगल खिताब की बात करें तो 48वां आयोजन हुआ था। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें महिलाओं का WTA tour finals 2023, अभी अपने पुरुषों का पढ़ा था, पुरुषों का कौन सा था? ATP, और महिलाओं का क्या है? WTA, women's tennis association. WTA की फुल फॉर्म क्या है? वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन की सर्वोच्च रैंकिंग वाली महिला खिलाड़ियों के लिए वर्ष 2023 के सत्र के अंत में WTA finals का आयोजन मैक्सिको के कैनकुन, और वो कहाँ हुआ था? इटली के ट्यूरिन में, और ये मैक्सिको के कैनकुन में 29 अक्टूबर से 6 नवंबर को हुआ है। इस टूर्नामेंट का अगर एकल खिताब की बात करें तो पोलैंड की इगा स्वातेक ने यह खिताब जीता है। पोलैंड की इगा स्वातेक ने यह खिताब जीता है अमेरिका की जेसिका पेगुला को हराकर। किसको? अमेरिका की जेसिका पेगुला को हराकर। युगल खिताब की बात करें तो दोस्तों युगल में अपने को ध्यान में नहीं रखना है, लेकिन पढ़ लेते हैं। युगल खिताब के लिए जर्मनी की लारा सिगुमेंट और रूस की वेरा जेनरोवा ने अमेरिका की निकोल मेलिचर मार्टिनेज को और ऑस्ट्रेलिया की एलन पेरेज की जोड़ी को फाइनल में हराया था। ये अपने को अगर बात करें युगल की तो उसमें अपने को ध्यान में रखना है। WTA क्या है? सत्र के अंत में अंतिम WTA प्रतियोगिता में 8 शीर्ष खिलाड़ी एकल स्पर्धा में और 8 टीमें युगल स्पर्धा में भाग लेती है। इस वर्ष 2023 की यह प्रतियोगिता एकल खिताब के मामले में जो 51वां खिताब था और युगल के बात करें तो यह 46वां संस्करण था। ये अपने को ध्यान में रखना है।
बात करें दोस्तों क्रिकेट की तो क्रिकेट में यह अपने लिए बहुत दुखदायी खबर रही थी अब की बार, लेकिन पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया छठी बार आईसीसी विश्व कप विजेता, ऑस्ट्रेलिया छठी बार आईसीसी विश्व कप विजेता। अभी जो हाल ही में वर्ल्ड कप हुआ है क्रिकेट का, जिसमें विजेता कौन है सभी आप जानते हैं, रूबरू हैं, परिचित हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के 13वें कौन से 13वें क्रिकेट विश्व कप का आयोजन 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 के दौरान भारत की मेजबानी में संपन्न हुआ। इस बार किसने मेजबानी की थी? भारत ने मेजबानी की थी। किसने की थी? तो भारत ने मेजबानी की थी। दोस्तों वर्ल्ड कप का फाइनल है वो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य फाइनल खेला गया था और फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 6 विकेट से हराया था, 6 विकेट से हराया था। अगर फाइनल की बात करें तो फाइनल में भारत का स्कोर बना था 240 रन और इसका पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने 43 ओवर में 241 रन बना लिए थे और ऑस्ट्रेलिया ने क्या किया, 6 विकेट से जीत हासिल की। भारत ने सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड को 70 रन से हराकर तथा ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को 3 विकेट से हराकर फाइनल में प्रवेश किया था। बात करें man of player of the series की, तो प्लेयर ऑफ the series कौन रहे थे? तो अपने विराट कोहली। कौन रहे थे? विराट कोहली, विराट कोहली। पुरस्कार राशि कितनी थी? तो विजेता टीम रही उसे 40 लाख डॉलर मिले और जो उप विजेता रही उसे 20 लाख डॉलर मिले। उप विजेता अपने कौन थे? भारत, 20 लाख डॉलर मिले थे। ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान थे पैट कमिंस और भारतीय टीम के कप्तान अभी सब चिरपरिचित हैं कौन? Rohit Sharma, hitman Rohit Sharma, hitman Rohit Sharma, जिन्होंने सब सर्वाधिक छक्के मारे थे, सर्वाधिक छक्के मारे थे। विश्व कप सबसे अधिक 6 बार ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। कब कब? 1987 में, 1999 में, 2003 में, 2007 में, 2015 में और 2023 में। जबकि वेस्ट इंडीज़ ने और भारत ने दो दो बार वर्ल्ड कप जीता है। पाकिस्तान ने 1992 में एक बार जीता था, श्रीलंका ने 1996 में और इंग्लैंड ने 2019 में जीता था। भारतीय क्रिकेट टीम इस विश्व कप में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए रॉबिन राउंड के आधार पर खेले गए सभी मुकाबले जीते थे, 9 के 9 सभी मुकाबले जीते थे और सेमीफाइनल में पहुंचा और फाइनल में एक हार के कारण वह उपविजेता रहा। टीम स्कोर की बात करें, सर्वोच्च टीम स्कोर किसने बनाया था? 428 रन दक्षिण अफ्रीका ने बनाए थे श्रीलंका के खिलाफ। और न्यूनतम स्कोर की बात करें तो 55 रन बनाए थे श्रीलंका ने भारत के खिलाफ। भारत ने 55 रन पर श्रीलंका की टीम को ऑल आउट कर दिया था।
रनों के आधार पर सबसे बड़ी जो जीत दर्ज की गई वो 309 रन से जीत गई ऑस्ट्रेलिया ने नीदरलैंड के विरुद्ध। और विकेट के आधार पर सबसे बड़ी जीत थी वो 9 विकेट से जीता था न्यूजीलैंड ने मैच इंग्लैंड के विरुद्ध। टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन बनाए हैं तो विराट कोहली ने बनाए हैं, विराट कोहली ने बनाए हैं 11 मैच में 765 रन। और बात करें सर्वाधिक विकेट की तो मोहम्मद शमी ने झटकाए थे कितने, 27 विकेट 7 इनिंग में, केवल 7 इनिंग में 27 विकेट। बहुत ही उमंदा प्रदर्शन किया था इस बार मोहम्मद शमी ने, सभी को दिल जीत लिया था मोहम्मद शमी ने। टूर्नामेंट में सर्वाधिक व्यक्तिगत स्कोर 201 रन बनाए थे ग्लेन मैक्सवेल ने नाबाद। और सर्वाधिक शतक लगाने वाले थे क्विंटन डी कॉक जिन्होंने 4 शतक लगाए थे। सर्वाधिक अर्धशतक लगाने वाले अपने विराट कोहली हैं। सर्वाधिक छक्के लगाने वाले अपने हिटमैन रोहित शर्मा हैं, भारतीय कप्तान। सर्वाधिक चौके लगाने वाले विराट कोहली हैं। और किसी एक पारी में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी की तो वो अपने मोहम्मद शमी हैं। और सर्वाधिक मेडिन ओवर कौन सा होता है जिसमें 0 रन, किसी प्रकार का कोई रन नहीं दिया जाता है, वह मेडिन ओवर कहलाता है। मेडिन ओवर में किसने फेंके तो 9 मेडिन ओवर फेंके थे जसप्रीत बुमराह ने, जसप्रीत बुमराह ने। हार भले ही मिली, एक मैच कोई अपने फ्यूचर को डिसाइड नहीं करता है कि हमारी टीम अपनी कमज़ोर थी, नहीं, ऐसा नहीं, भाग्य ने साथ नहीं दिया, थोड़ी कमी रहने के कारण अपन उपविजेता बने, लेकिन यह भी अपने एक बहुत बड़ी बात है। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो प्रश्न अपने लिए रहने वाला है कि आगामी वर्ल्ड कप का मेज़बानी कौन करेगा, तो 2027 में अक्टूबर नवंबर में खेले जाने वाले वर्ल्ड कप का संयुक्त रूप से मेज़बानी जो करेंगे वह है साउथ अफ्रीका, नामीबिया और जिम्बाब्वे। साउथ अफ्रीका, नामीबिया और जिम्बाब्वे ये 2027 में यहाँ पर वर्ल्ड कप खेला जाएगा, ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी यह तो पहले को अपने पता होना चाहिए किससे संबंधित है, तो दोस्तों यह क्रिकेट से संबंधित है। किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है, घरेलू T20 cricket से संबंधित है। और 2023-24 की 16वीं सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के लिए मैच 16 अक्टूबर से 6 नवंबर 2023 को संपन्न हुए। मोहाली के इंद्रजीत सिंह बिंद्रा स्टेडियम में खेले गए फाइनल में पंजाब ने बड़ौदा को 20 रन से पराजित किया। 20 रन से पराजित करके यह ट्रॉफी अपने नाम की। तो फाइनल में किन किन टीम के मध्य हुआ था? पंजाब और बड़ौदा के बीच हुआ। और जीता कौन? पंजाब। जीता कौन? पंजाब। फाइनल मुकाबले में प्लेयर ऑफ the match रहे वो अनमोल प्रीत सिंह चुने गए, अनमोल प्रीत सिंह चुने गए। पंजाब ने पहली बार ही यह टूर्नामेंट में जीतने में सफलता प्राप्त की है, ये अपने को ध्यान में रखना है। बिलियर्ड्स की बात करें, स्नूकर की, तो पंकज आडवाणी ने 26वीं बार यह विश्व बिलियर्ड चैंपियनशिप का खिताब जीता है। इन्होंने यह खिताब पुराना कर दिया है। एक ही पर्सन जब 26-26 बार सफलता अर्जित कर लेता है तो वह उसके लिए कोई ज़्यादा मायने नहीं रखती है, लेकिन अपने आप में एक बहुत गौरवान्वित करने वाली बात है। जानते हैं भारतीय क्यूएस पंकज आडवाणी ने भारत के ही गौरव भारत के ही सौरभ कोठारी को 1000-416 अंक से पराजित कर 26वीं बार विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जीत ली। चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला 21 नवंबर 2023 को कतर की राजधानी दोहा में खेला गया। कतर की राजधानी दोहा में खेला गया। कब? 21 नवंबर 2023 को। इन्होंने किसको हराया? भारत के ही सौरभ कोठारी को हराकर यह खिताब अपने नाम किया। यह खिताब अपने नाम किया। उन्होंने करियर का पहला वर्ल्ड टाइटल 2003 में अपने नाम किया था, जबकि वर्ष 2005 में पहली बार IBSF world billiards championship का खिताब जीता था। कब जीता था? 2005 में। और अब तक कुल कितने जीत चुके हैं? 26 खिताब जीत चुके हैं। यह आडवाणी का बिलियर्ड्स में 18वां वर्ल्ड टाइटल है। IBSF विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में वो कब कब जीत चुके हैं? 8 पदक जीत चुके हैं। 2005 में, 8 में, 14 में, 16 में, 17 में, 18 में, 19 में, 22 में। इस प्रकार इन्होंने कुल कितने खिताब जीत चुके हैं? तो 26 खिताब अपने नाम कर चुके हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की, तो एशियाई तीरंदाजी चैंपियन का दोस्तों यह 23वां संस्करण था। कौन सा संस्करण था? 23वां संस्करण था, जो 3 से 10 नवंबर 2023 को बैंकॉक में संपन्न हुआ है। कहाँ पर संपन्न हुआ है? बैंकॉक में संपन्न हुआ है। इस चैंपियनशिप के पदक तालिका में 6 स्वर्ण, 2 रजत व 3 कांस्य सहित कुल 11 पदक जीते थे दक्षिण कोरिया ने और शीर्ष स्थान पर रहे। भारत का पदक तालिका में दूसरा स्थान है। भारत ने 3 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य सहित कुल 7 पदक जीते थे। बात करें दोस्तों वुशु की, तो 16वीं विश्व वुशु चैंपियनशिप 16वीं विश्व वुशु चैंपियनशिप 16 से 20 नवंबर 2023 को अमेरिका के टेक्सास स्टेट में फोर्ट वर्थ में संपन्न हुआ। इस चैंपियनशिप ने चीन में 15 स्वर्ण पदक जीतकर शीर्ष स्थान प्राप्त किया। वियतनाम और मकाऊ दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे। हांगकांग, सिंगापुर और मलेशिया क्रमशः चौथे, पांचवें, छठे स्थान पर रहे। इस प्रतियोगिता में भारत ने 1 रजत और 2 कांस्य पदक जीते। 1 रजत, 2 कांस्य पदक जीते। तो रजत पदक जीता वो कौन थे? रोशी बीना देवी। तो महिलाओं की सांडा स्पर्धा में इन्होंने जीता था रोशी बीना देवी ने, और कांस्य पदक जीता था कुशल कुमार जी ने और छवि ने। कुशल कुमार जी ने और छवि ने। ये अपने को ध्यान में रखना है। रजत पदक तो ध्यान जीता रखना ही है, क्योंकि केवल एक ही पदक जीता है भारत ने। बात करें स्क्वैश की, तो 79वीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप, ये राष्ट्रीय है, ये अपने भारत में ही होती है। तो 79वीं सीनियर राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप का आयोजन 17 से 23 नवंबर को चेन्नई में संपन्न हुआ है। 23 नवंबर 2023 को खेले गए फाइनल में तमिलनाडु के वेलावंतन सेंथिल कुमार और दिल्ली की अनाहत सिंह ने राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में महिला और पुरुष वर्ग में यह खिताब जीता है। बात करें पुरुष में, तो पुरुष में किसने जीता है? वेलावन सेंथिल कुमार ने और महिला में अनाहत सिंह ने। वेलावन सेंथिल कुमार ने और महिला में अनाहत सिंह ने यह खिताब अपने नाम जीत किया है। ये अपने को ध्यान में रखना है।
बात करें निशानेबाजी की तो ISSF world cup final 2023, ISSF world cup का फाइनल आयोजन 18 से 26 नवंबर 2023 को दोहा में किया गया। इस प्रतियोगिता में चीन ने 2 स्वर्ण, 4 रजत, 2 कांस्य सहित कुल 8 पदक जीतकर पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। भारत के लिए एकमात्र कांस्य पदक अनीस भानवाला ने पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल प्रतियोगिता में दिलाया है। एकमात्र पदक जीता वो भी कौन सा? कांस्य। किसने? अनीश जी भानवाला ने। अनीश जी भानवाला ने। यह ISSF विश्व कप फाइनल इतिहास में पुरुषों की 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल स्पर्धा में भारत के लिए पहला पदक भी था। भारतीय इतिहास में अभी तक जो अगर बात करें 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल की तो उसमें पहला पदक जीता है वो अनीश जी भानवाला ने जीता है और यह भारतीय इतिहास में पहली बार हुआ है। भानवाला ने पिछले महीने चांगवान में एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में कांस्य पदक भी अपने नाम किया था और इस दौरान उन्हें भारत के लिए पेरिस 2024 में ओलंपिक कोटा प्राप्त किया गया और ओलंपिक कोटा प्राप्त किया गया। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें 15वीं एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप की तो 15वीं एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप दक्षिण कोरिया के चांगवान में 22 अक्टूबर से 2 नवंबर 2023 को संपन्न हुई। इस प्रतियोगिता में 14 स्वर्ण, 9 रजत और 10 कांस्य पदक सहित कुल 33 पदक जीतकर चीन ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। और भारत का स्थान कौन सा रहा? तो भारत का तीसरा स्थान रहा। भारतीय निशानेबाजों ने 6 स्वर्ण, 8 रजत और 5 कांस्य सहित कुल 19 पदक जीते। दोस्तों काफ़ी गेम्स हैं, इन गेम्स की एक सारणी सेशन के अंत में मैं आपके लिए तैयार करके लाया हूँ। जरूर सेशन के अंत तक बने रहें, अपने बहुत कुछ सीखने वाले हैं और बहुत आसानी से सब कुछ याद करने वाले हैं। एक बार ये सभी गोलमोल हो रही हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। लगातार सेशन से बने रहें और अंत में देखिएगा अपन बखूबी तरीके से इन्हें याद करने वाले हैं। कोई भी चीज़ अपने लिए मुश्किल नहीं है, कोई भी चीज़ अपने लिए मुश्किल नहीं है। बात करें हॉकी की तो Sultan of Johor cup, Sultan of Johor cup, Sultan of Johor cup Malaysia में जोहोर बहरू शहर में 27 अक्टूबर से 4 नवंबर 2023 में संपन्न पुरुषों के 11वें Sultan of Johor cup hockey tournament का खिताब जर्मनी ने फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को पराजित कर 3-1 से यह खिताब जीता है। अपने को ध्यान में रखना है। और जर्मनी ने यह टूर्नामेंट दूसरी बार जीता है और भारत का तीसरा स्थान रहा, ये अपने को ध्यान में रखना है। सुल्तान ऑफ जोहर कप का फाइनल किस में हुआ था? जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ था। जीता किसने? जर्मनी ने जीता है। ये अपने को बस इतना ही ध्यान रखना है। बात करें दोस्तों फिडे ग्रैंड स्विस शतरंज टूर्नामेंट की तो यूके के ऑयल ऑफ मैन में नवंबर 2023 में आयोजित फिडे ग्रैंड स्विस शतरंज टूर्नामेंट में भारत के आर वैशाली और विदित गुजराती ने क्रमशः महिला और ओपन वर्ग में खिताब जीता। वैशाली ने 11वें और अंतिम राउंड में मंगोलिया की बटखुयाग मुगुटूल ने ड्रा खेलकर यह खिताब जीता। वहीं विदित ने सर्बिया के अलेक्जेंडर प्रेडके को हराकर 7वीं जीत दर्ज की और ओपन सेक्शन में शीर्ष स्थान हासिल किया। ये अपने को ध्यान में रखना है, ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों अन्य गेम की, तो अब चर्चा करते हैं अपने पैरा खेल के बारे में। किसके बारे में? पैरा खेल के बारे में। पैरा एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप यह दोस्तों थाईलैंड के बैंकॉक में संपन्न हुई है। कब? 16 नवंबर से 25 नवंबर 2023 को, जिसमें भारत के खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए 4 रजत, 4 स्वर्ण, 4 स्वर्ण, 4 रजत और 1 कांस्य पदक, कुल 9 पदक जीते हैं और शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। अब बात करते हैं कुछ चर्चित खिलाड़ियों की। संजीव मलिक। संजीव मलिक जी कौन है जान लेते हैं। वर्तमान में ये संजीव मलिक जी क्या है? राष्ट्रपति के अंगरक्षक के रूप में राष्ट्रपति भवन में तैनात कर्नल संजीव मलिक ने 800 मीटर, 1500 मीटर और 3000 मीटर, 5000 मीटर की क्रॉस कंट्री स्पर्धाओं में जीत दर्ज की है। आर्मी मेडिकल कोर के अधिकारी लेफ्टिनेंट कर्नल संजीव मलिक ने कोलंबिया में 42वें विश्व चिकित्सा और स्वास्थ्य खेलों में 5 स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। 5 स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। और ये क्या है? राष्ट्रपति के अंगरक्षक के रूप में राष्ट्रपति भवन में तैनात हैं और वर्ष 2023 में यह उपलब्धि प्राप्त करने वाले संजीव मलिक एकमात्र एथलीट हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। 1978 के बाद प्रतिवर्ष आयोजित होने वाला विश्व चिकित्सा स्वास्थ्य खेल स्वास्थ्य पेशेवरों के लिए ओलंपिक खेल माना जाता है। 1978 के बाद खेले जाने लगा है। मोनिका बन्ना अपने करियर का सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग पर। भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बन्ना ITTF विश्व रैंकिंग में 3 स्थान की छलांग लगाते हुए अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ 31वीं रैंक पर पहुंच गई है। वह एकमात्र भारतीय है जो शीर्ष 50 खिलाड़ियों में अपनी जगह बनाई है। ये अपने को ध्यान में रखना है। मनिका बन्ना किससे संबंधित है? तो टेबल टेनिस से संबंधित है। वर्तमान में किस रैंक पर है? तो 31वीं रैंक इन्होंने प्राप्त कर ली है, 3 स्थान की छलांग लगाते हुए, और वर्तमान में शीर्ष 50 खिलाड़ियों में अपना स्थान बना लिया है। Angelo Mathews time out होने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं। श्रीलंका के दोस्तों प्लेयर थे एंजेलो मैथ्यूज, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। टाइम आउट क्या होता है दोस्तों? जब कोई नया प्लेयर आता है तो उससे 2 मिनट के अंदर अंदर नेक्स्ट बॉल खेलनी होती है। अगर वो 2 मिनट के अंदर अंदर नेक्स्ट बॉल नहीं खेल पाता है, अपनी या नेक्स्ट बॉल से मतलब है अपनी पहली बॉल नहीं खेल पाता है, तो उसे टाइम आउट माना जाता है। इस प्रकार आउट होने वाले पहले खिलाड़ी बन चुके हैं कौन? Angelo Mathews. Angelo Mathews, ये अपने को ध्यान में रखना है। खेलो इंडिया पैरा गेम्स दोस्तों इसकी घोषणा हुई है, तो ये कब आयोजित होंगे? ये नई दिल्ली में आयोजित होंगे और ये आयोजित होने वाले हैं अभी दिसंबर में। कब होंगे दोस्तों? दिसंबर में आयोजित होंगे। कब आयोजित होंगे? दिसंबर में आयोजित होंगे।
यह खेल 10 से 17 दिसंबर 2023 को नई दिल्ली में आयोजित होंगे। इसमें कुल 7 खेल होंगे और 32 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में 1350 से अधिक एथलीट इसमें भाग लेंगे। इसकी घोषणा की किसने किया तो दोस्तों युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने इसकी घोषणा की है। पैरा गेम्स कहाँ होने वाले हैं? नई दिल्ली में होंगे 10 से 17 नवंबर को। ये अपने को ध्यान में रखना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो अब आप इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा या हेडलाइन लगा लीजिएगा। Very very important, very very important, underline इसे कर लीजिए। 3 cricketer ICC hall of fame में शामिल। ये आईसीसी हॉल ऑफ फेम क्या है कि दोस्तों जब कोई प्लेयर अपने क्रिकेट के इतिहास में अहम भूमिका निभाने वाले दिग्गज खिलाड़ियों को में शामिल हो जाता है तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम से उन्हें सम्मानित किया जाता है। किससे सम्मानित किया जाता है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम में। और इनमें कौन कौन से वो प्लेयर हैं? वो 3 प्लेयर शामिल हुए हैं। वीरेंद्र सहवाग, जिसे आप सभी चिर परिचित हैं, पूर्व महिला क्रिकेटर ये भारत की है डायना एडुलजी, ये भी इसमें शामिल हुए हैं। और श्रीलंका के पूर्व खिलाड़ी Aravind D Silva ICC hall of fame में शामिल किया गया है। आईसीसी हॉल ऑफ फेम में पहली बार भारतीय महिला को क्रिकेटर को जगह मिली है, वो कौन है? Diana Edulji, Diana Edulji, Diana Edulji. ये आप पिक दे सकते हैं, डायना एडुलजी और ये डी सिल्वा और ये वीरेंद्र सहवाग। इस प्रकार इन्हें अभी क्या किया गया है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें दोस्तों 37वें राष्ट्रीय खेल गोवा में संपन्न। कहाँ पे दोस्तों? गोवा में संपन्न। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो कौन सा संस्करण था दोस्तों? 37वां संस्करण था। जो आयोजन तिथि थी 26 अक्टूबर से 9 नवंबर के मध्य ये खेले गए हैं। मेजबानी राज्य थी गोवा, गोवा, गोवा। 43 खेल खेले गए थे इसमें दोस्तों। कितने खेल खेले गए थे? 43 खेल खेले गए थे। और इसका शुभंकर है वो क्या है? मोगा। शुभंकर क्या है? मोंगा। शुभंकर क्या है? मोंगा। और दोस्तों बात करें अन्य फैक्ट की तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 अक्टूबर 2023 को मडगांव गोवा के पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में 37वें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन किया। इन खेलों में देश भर से 10,000 से अधिक ज़्यादा एथलीटों ने भाग लिया और 28 स्थानों पर 43 खेलों की प्रतिस्पर्धा में भाग लिया। यह खेल गोवा के 5 शहरों में मापुसा, मंडगांव, पंजिम, पोंडा और वास्को में आयोजित किए गए। हालांकि साइकिलिंग और गोल्फ है वो नई दिल्ली में आयोजित किए गए। साइकिलिंग और गोल्फ नई दिल्ली में आयोजित किए गए। गोवा ने अपने इतिहास में पहली बार इस आयोजन की मेज़बानी की। गोवा ने अपने इतिहास में पहली बार इस आयोजन की मेज़बानी की। ये अपने को ध्यान में रखना है। दोस्तों जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है वो ये तथ्य है कि 37वें राष्ट्रीय खेलों में सर्वाधिक 80 gold medal, 69 silver medal, 79 bronze medal सहित कुल 228 228 पदक जीतकर महाराष्ट्र ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। कौन शीर्ष स्थान पर है? तो महाराष्ट्र शीर्ष स्थान पर रहा है। अब बात करेंगे अपने राजस्थान की, तो राजस्थान 13वें स्थान पर रहा है, वो अपने को ध्यान में रखना है। इसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो दोस्तों ये है कि 37वें राष्ट्रीय खेलों की विजेता महाराष्ट्र की टीम को राजा भोलेंद्र सिंह ट्रॉफी उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने 10 नवंबर 2023 को doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium में आयोजित समापन समारोह में प्रदान की। ये बालेंद्र सिंह ट्रॉफी किसे दी जाती है दोस्तों? तो यह ट्रॉफी उन्हें दी जाती है जो सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतते हैं। किन्हें दी जाती है? तो जो सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली टीम को यह ट्रॉफी दी जाती है। कौन सी? राजा बालेंद्र सिंह ट्रॉफी। राजा बालेंद्र सिंह ट्रॉफी, ये अपने को ध्यान में रखना है। समापन समारोह में भारतीय ओलंपिक संघ ने उत्तराखंड को ध्वज सौंपा था। 38वें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी कौन करेगा? तो उत्तराखंड करेगा। कौन करेगा? उत्तराखंड। खेलों में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को बेस्ट मेल एथलीट का अवार्ड दिया गया था, वो कौन थे? ओलंपिक तैराक कर्नाटक के श्री हरि नटराज को मिला था। श्री हरि नटराज को, जिन्होंने तैराकी में 8 स्वर्ण, 1 रजत, 1 कांस्य पदक, कुल 10 पदक जीते हैं। खेलों में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पदक है, जो महिला खिलाड़ी की बात करें तो महाराष्ट्र की सुकन्या प्रसेन काले, उड़ीसा की प्रणति नायक को संयुक्त रूप से यह दिया गया है, यह संयुक्त रूप से दिया गया है। तो बात करें महाराष्ट्र ने कुल 228 पदक जीते हैं, जिसमें 79 कांस्य पदक है, 69 रजत पदक और 80 स्वर्ण पदक हैं। बात करें अपने राजस्थान की, तो राजस्थान 13वें स्थान पर रहा है, जिसने गोल्ड मेडल 14 और सिल्वर मेडल 18, ब्रॉन्ज मेडल 33 और टोटल 65 पदक जीते हैं। ये अपने को ध्यान में रखना है। सभी मेरे प्रिय साथी कहते हैं कि सभी साथ में क्वेश्चन भी करवाया करें, तो आज मैं आपके समक्ष क्वेश्चन भी करने वाले हैं। आज क्वेश्चन भी जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो भी करेंगे, जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है वो अपन जान लेते हैं। आईपीएल सीजन 2024 के लिए गुजरात टाइटंस टीम का कप्तान किसे चुना गया? तो शुभमन गिल को चुना गया है। इसके साथ आप एक जानकारी और नोट कर सकते हैं कि शुभमन गिल है, ये आईसीसी की रैंकिंग जारी होती है, उसमें 1 नंबर पर अभी इनकी रैंकिंग है। कौन से नंबर पर है? तो 1 नंबर पर है, वो अभी अपन नेक्स्ट प्रश्न में पढ़ेंगे। तो ड्रेवन ब्रेवो ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है, वो किस टीम से संबंधित है? तो वेस्ट इंडीज से संबंधित है। 24 नवंबर 2023 को दोहा कतर में खेले गए IBSF 6 red snooker विश्व चैंपियनशिप खिताब भारत की विद्या पिल्लई ने किसे 4-0 4-1 से हराकर यह खिताब अपने नाम किया है? तो अनुपमा रामचंद्रन। अनुपमा रामचंद्रन भारत की ही प्लेयर थी जिन्होंने भारत की विद्या पिल्लई को हराकर यह खिताब जीता है। घर का बेदी लंका डाई। दिसंबर 2023 में आयोजित होने वाले पुरुष अंडर 19 एशिया कप के लिए भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो उदय प्रताप सहारण को। उदय प्रताप सहारण को। आईसीसी ने वर्ष 2024 के पुरुष अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड का आयोजन स्थल श्रीलंका से कहाँ स्थानांतरित कर दिया? दक्षिण अफ्रीका में स्थानांतरित कर दिया गया है। दक्षिण अफ्रीका में स्थानांतरित कर दिया गया है। जयपुर के नाहरगढ़ में स्थित, very very important, very very important, star mark कर लीजिएगा। जयपुर के नाहरगढ़ स्थित जयपुर वैक्स म्यूजियम में किस भारतीय स्टार क्रिकेटर की एक मोम प्रतिमा स्थापित की गई है? विराट कोहली। विराट कोहली, विराट कोहली, अपने नाम में ही छुपा है सब कुछ, विराट। आईसीसी वर्ल्ड कप के बाद पाकिस्तान बोर्ड ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कोच किसे नियुक्त किया है? तो उमर गुल को नियुक्त किया है। ये पाकिस्तान के तेज गेंदबाज थे, कौन? उमर गुल। 1 नवंबर 2023 को महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किस स्टेडियम में किया है? तो Wankhede stadium Mumbai. Wankhede stadium Mumbai. कांस्य की आप गूगल पर सर्च कीजिएगा, सचिन तेंदुलकर की कांस्य की प्रतिमा का अनावरण 1 नवंबर 2023 को किया गया था। वो कौन से स्टेडियम में? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। 28 अक्टूबर 2023 को दक्षिण अफ्रीका ने रिकॉर्ड चौथे रग्बी वर्ल्ड कप फाइनल के लिए किस देश को हराया था? तो न्यूजीलैंड को हराया था और चौथी बार अपना यह खिताब नाम किया है। बात करें दोस्तों यूरोप के अंडर 21 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले फुटबॉलर को दिए जाने वाला वर्ष 2023 का गोल्डन बॉय अवार्ड और गोल्डन गर्ल अवार्ड की बात करें तो गोल्डन बॉय अवार्ड है वो जूड बेलिंगम इंग्लैंड को, और बात करें गोल्डन गर्ल अवार्ड तो लिंडा कैसिडो को। लिंडा कैसिडो कहाँ की है? कोलंबिया की, उसे दिया गया है। ये अपने को ध्यान में रखना है। अभी मैं आपको बता रहा था शुभमन गिल के बारे में, जो किसके है, लखनऊ इसके गुजरात टाइटंस के कप्तान जिन्हें नियुक्त किया गया है। वो नवंबर 2023 में जारी जो आईसीसी वनडे बल्लेबाजों की रैंकिंग में नंबर 1 के पायदान पर हैं वो कौन है? शुभमन गिल है। कौन है? शुभमन गिल है। भारतीय महिला टीम हॉकी टीम की कप्तान जिन्हें हाल ही में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हाल ही में FIH ने वर्ष 2023 की goalkeeper of the year पुरस्कार से नामांकित किया है, वो कौन है? सविता पुनिया। सविता पुनिया, सविता पुनिया। ये अपने को ध्यान में रखना है। बात करें अन्य प्रश्न की तो नवंबर 2023 में एशियन कॉन्टिनेंटल क्वालिफिकेशन और टूर्नामेंट में रजत पदक जीतने के बाद किस तीरंदाज ने भारत को पेरिस ओलंपिक 2023 के लिए तीरंदाजी का पहला कोटा दिलवाया? तो धीरज बोम्मदेवरा, धीरज बोम्मा देवरा, धीरज बोमा देवड़ा। तो दोस्तों ये था आज खेल परिदृश्य जिसके बारे में अपन ने जाना, अपने महत्वपूर्ण सभी तथ्यों के बारे में चर्चा की। लेकिन फिल्म अभी बाकी है, जो सब कुछ है वो अभी अपन पढ़ने वाले हैं एक सूची में, उसी से अपन से प्रश्न आने वाले हैं। आइए रिकैप करते हैं संपूर्ण खेल परिदृश्य को केवल एक मिनट में। बने रहें सेशन में। दोस्तों सबसे पहले अपन चर्चा स्टार्ट की थी किससे? डेविस कप से। डेविस कप से, जिसके विजेता कौन रहे थे? जो फाइनल है वो इटली और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ था। विजेता कौन रहे थे? इटली। विजेता कौन रहे? इटली। बात करें आईसीसी विश्व विजेता जो ऑस्ट्रेलिया बना, छठी बार यह है विश्व कप अपने नाम किया है। फाइनल हुआ था भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य, विजेता कौन रहा? ऑस्ट्रेलिया। और प्लेयर ऑफ the series कौन रहे? तो विराट सागर, विराट सागर यानी विराट कोहली। विराट कोहली अपने प्लेयर ऑफ the series रहे। बात करें सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो ये दोस्तों ये हॉकी नहीं है, ट्रॉफी होगा, ये थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है। पंजाब और बड़ौदा के मध्य ये फाइनल हुआ था और विजेता कौन बना था? पंजाब। और पंजाब ने ये खिताब अपने पहली बार जीता था। बिलियर्ड्स चैंपियनशिप कौन रहे थे? तो पंकज आडवाणी रहे थे और 26 बार यह खिताब जीत चुके हैं। बिलियर्ड्स के विश्व चैंपियनशिप कौन है? पंकज आडवाणी, पंकज आडवाणी, पंकज आडवाणी। एशियाई तीरंदाज चैंपियनशिप का 23वां संस्करण था दोस्तों। एशियाई तीरंदाज चैंपियनशिप का 23वां संस्करण, 23वां संस्करण, 23वां संस्करण जो 3 से 10 नवंबर को कहाँ पे? बैंकॉक में खेला गया, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में। और पहला स्थान किसने किया? शीर्ष स्थान पर कौन रहे? दक्षिण कोरिया। और भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो दूसरा स्थान प्राप्त किया। बात करें राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप की, तो राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप का 79वां संस्करण था जो 17 से 23 नवंबर 2023 को खेला गया था। कब खेला गया था दोस्तों? 17 से 23 नवंबर 2023 को, 17 से 23 नवंबर 2023 को। बात करें कहाँ खेला गया था, तो ये चेन्नई में खेला गया था। ये थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है, सही कर लेना, चेन्नई में। कहाँ? चेन्नई में। तो बात करें पुरुष में तो बेलावन सैफिल कुमार ने, और महिला वर्ग में किसने ये खिताब जीता था? तो अनाहत सिंह ने, अनाहत सिंह ने। बात करें ISF world cup final 2023 की, तो ISF world cup final 2023 है वो 18 से 26 नवंबर 2023 को दोहा कतर में खेला गया था। और शीर्ष स्थान पर रहा वो चीन, और भारत में केवल एक पदक जीता था, वो कौन सा? कांस्य, अनीस भानवाला ने, अनीस भानवाला ने, अनीस भानवाला ने। 15वीं एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप पश्चिम कहाँ हुई थी? दक्षिण कोरिया के चांगवान में। कब? 22 अक्टूबर से 2 नवंबर 2023 के बीच यह चैंपियनशिप हुई, जिसमें भारत ने कौन सा स्थान अर्जित किया था? तीसरा स्थान अर्जित किया। प्रथम स्थान पर कौन रहा? चीन रहा। सुल्तान जोहर कप सुल्तान ऑफ जोहर कप जो जोहर बहरू सिटी मलेशिया में आयोजित हुआ और फाइनल जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ। विजेता कौन रहा? जर्मनी। विजेता कौन रहा? जर्मनी। और टाइम आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन थे दोस्तों? Angelo Mathews. Angelo Mathews. Khelo India para games कहाँ खेले जाएंगे? तो नई दिल्ली में इसकी घोषणा कर दी गई है कि कुल कितने खेल खेले होंगे? 7 खेल होंगे, जिसमें 1350 से अधिक खिलाड़ी भाग लेंगे। आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल कौन कौन से हैं? तो इसकी चर्चा अपन ने की थी। वीरेंद्र सहवाग, अरविंद डी सिल्वा जो श्रीलंका के और डायना एडुलजी भारतीय महिला पूर्व क्रिकेटर हैं, इन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो दोस्तों कैसा लगा सारांश समरी जिसे अपन जाना है केवल एक सूची से, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसकी जो पीडीएफ है वह अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड की जाएगी। अधिक से अधिक बताइएगा, जुड़िएगा सेशन से और कैसा लगा सेशन कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइएगा। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं जल्द। जय हिंद, जय भारत।